तो दोस्तो चेन नहीं सूपर किंग के खिलाब जब उतरेगी केक के आर की टीम लगातार हार के बाद बड़े बड़े बदलाव ये टीम करने वाली है किस तरह की इस टीम की प्लेंग लेवन होगी साथ-साथ क्या चेन नहीं सूपर किंग की टीम कोई चेंज करेगी सारी बात चित करेंगे तो आप इस वीडियो को बस कर दीजिए एक लाइक और आपके इसाब से कौन सी टीम जीत रही है ये मुकाबला चेन नहीं सूपर किंग या फिर कॉलकाता नाइट राइडर्स कमेंट करकर हमें जो है वो जरूर बताएं दोनों ही टीमों की सिचुएशन की बात करें तो विल्कुल विपरीत है चेन नहीं सूपर किंग 6 में से 4 मुकाबले जीत कर पॉइंट स्टेबल में है नंबर 3 के पायदान पर वहीं बात कर है अगर ये मुकाबले ये टीम हारती है तो बुरी तरीके से फसने वाली है पॉइंट स्टेबल में जहां पर दोस्तो हैड टू हैड रिकॉर्ड के अगर बात करें तो यहां पर भी केक्यार की टीम के लिए कुछ अच्छी खबर जो है वो नहीं है टोटल 27 बार ये दुनो सामने जो है वो हुई है जहां पर 9 मुकाबले सिर्फ केक्यार की टीम जीती है 17 मुकाबले जीती है चैननाई सूपर केंगी टीम पिछले 10 मुकाबले अगर आप देखे तो 7 मुकाबले चैननाई जीती है सिर्फ 3 मुकाबले केक्यार की टीम जीती है एक अच्छी बात केक्य की दोस्तों बात हुई ओवरोल किस तरह की सिचुएशन है दोनों टीमों के उसकी बात हुई अब प्लेइंग 11 की तरफ बढ़ते हैं चैन नहीं सूपर गिंग की टीम सायधी कोई चेंज करें बैंग स्टोक्स अभी भी आनवेलबल बताय जा रहे हैं मगाला आनवेलबल हैं बीपक चैर को लेकर डाउट्स है कि वो फिट हो पाएंगे या फिर नहीं ऐसे में प्लेइंग 11 की बात करें तो डैवन कौन बे और रूतुराज गायकवाड ओपन करते हुए हमें जो है वो नज़र आएंगे नमबर तीन पर अजिंके रहाने होंगे चौते नमबर पर मोह इराना और 11 नमबर पर दोस्तों तुसार देस पांडे प्लेइंग 11 का हिस्सा होंगे कुछ इस तरह की चैन नहीं सूपर किंग की प्लेइंग 11 हमें नज़र आएगी अब बढ़ते हैं केके आर की तरफ जहां पर चेंजेस होने वाले हैं पिछले मुकाबले में इस टीम ने विगेट की पर तो चेंज करेगी एंग जगदी सन की एंट्री यहां पर हो सकती है इसके अलावा दोस्तों ये टीम एक फॉर्नर फास्ट बोलर को प्लेइंग 11 में लेकर आ सकती है जो की हो सकते है टिम साउधी चलिए प्लेइंग 11 की बात करते है कि केक्यार की टीम अपनी प्लेइंग 11 जो है वो रख सकती है तो यहां पर ओपन करते हुए हमें एन जगदी सन नजर आ सकते है जेसन रॉय के साथ नमबर तीन पर वैंकटेश अयर होंगे चौते नमबर पर कप्तान नित्ती सराणा पाचो नमबर पर रिंकु सिंग छटे नमबर पर आंद्रे रसल तो साथमे नमबर पर होंगे सुनिल नरेल आठमे नमबर पर हमें शारदूल ठाकुर जो है वो नजर आएंगे 9 नमबर पर होंगे श्यादव होंगे दसवे नमबर पर वरुन चकरवर्ती और 11 नमबर पर टिम साओधी प्लेइंग 11 का हिस्सा जो है वो होने वाले हैं कुछ इस तरह कि हमें लग रहा है प्लेइंग 11 हो सकती है केके आर की यहाँ पर हमने चेननाई सूपर किंग की प्लेइंग 11 की पहले ही बातचीत करी दोनों ही टीमों के एक्स फैक्टर प्लेयर की बातचीत कर लेते हैं तो चैननाई सूपर किंग की टीम एक्स फैक्टर के तौर पर लेकर आती है अमबाती राइडू को जो की बहुत ही कमाल के बैट्समन है लेकिन इस साल उतने अच्छे फॉर्म में नजर नहीं आ रहे किस तरह की दोनों टीमों की प्लेइंग 11 होगी और एक्स फैक्टर प्लेयर की बात करी हैं अब बढ़ते हैं मैच प्रेडिक्शन की दरफ कौम सी टीम जीतेगी ये मुकाबला तो हमारी जो प्रेडिक्शन है वो है यहाँ पर चैननाई सूपर किंग की टीम हालकि ये प्रेडिक्शन चेंज हो सकती है टास के बाद हमारी क्या प्रेडिक्शन होगी हम आपको अपने टेलिग्राम चैनल पर बताएंगे जिसका लिंक है डिस्क्रिप्शन में फिलाल कि इस वीडियो में इतना ही वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी ना भूले